So hello and welcome back to my channel the Education Hub. तो आज है हमारा day ten socio philosophical perspective of education, यानी हमारी philosophy की सीरीज़ का। और आज हम जिस फिलोसफर के बारे में पढ़ेंगे वो है gijubhai badheka। ठीक है, तो आइए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए जो gijubhai badheka हैं, ठीक है, ये इन ये जो इंडिया में ही बॉर्न हुए थे 15 नवंबर 1885 में, गुजरात में इनका बर्थ हुआ था। और ये एक लीडर की तरह इन्होंने काम करा है हमेशा से, और टीचर थे ये। ये जो थे जब खुद टीचर थे, ये बाकी टीचर्स पे फोकस करते थे, उनको ऑब्जर्व करते थे और स्टूडेंट्स को ऑब्जर्व करते थे, क्योंकि इनको ना बच्चे अट्रैक्ट करते थे, मतलब बच्चों के प्रति इनमें बहुत ज़्यादा प्रेम था। इसीलिए उन्होंने अपना खुद का bal mandir भी खोला था, जिसमें 3 साल तक के बच्चे उसमें आके पढ़ते थे, उनको एजुकेशन ये देते थे, बुक से नहीं बाकी चीज़ों से वो एजुकेशन देते थे। और इनको बच्चों से बहुत ही ज़्यादा प्यार था। इन्होंने कई सारी स्टोरी, राइम्स और सॉन्ग्स भी लिखे हैं, चिल्ड्रंस के ऊपर भी लिखा है। और इनसे बच्चों के साथ रह के उन्हें प्लेजर मिलता था, बहुत खुश रहते थे वो बच्चों के साथ। ठीक है, तो अब हम इनो-, इनकी ही बात करेंगे इस वीडियो में। Education philosophy of gijubhai। तो इनकी एजुकेशन philosophy क्या थी? Heaven is in the pleasure and happiness of the child, यानी जब बच्चे खुश होंगे वो ही इनके लिए हेवन, हेवन था। हेवन यानी कि जन्नत थी इनके लिए। अगर बच्चे खुश होंगे तो हम, इनका माइंड भी खुश होता था। Heaven is in the health of the child, यानी जब बच्चे हेल्दी होंगे वो भी हमारे लिए एक हेवन ही है। जब बच्चे सॉन्ग गाते हैं, बच्चों की सॉन्ग और हमिंग का मतलब है जब बच्चे बातचीत करते हैं, खुश रहते हैं, उनकी वॉइस इनके लिए हेवन थी। और बच्चों की इनोसेंस, जब बच्चे खेलते हैं तो वो कितने इनोसेंट होते हैं, वो भी इनके लिए हेवन था। ठीक है, अब इनका bal mandir का environment कैसा रहता था, सबसे पहले हम देखते हैं। कंसर्न फॉर चाइल्ड इंडिविजुअलिटी, यानी ये बच-, ये मानते थे कि हर एक इंसान अलग होता है और उस चीज़ पे ये फोकस करते थे, इंडिविजुअल बच्चे पे ये फोकस करके चलते थे। ठीक है, वहाँ पे ये बच्चों को घंटों घंटों स्टोरीज, रिडल्स, पोएम वगैरह ये सब सुनाते थे। ठीक है, ये कैट्स की, मंकीज, माइस, इन सब की स्टोरीज भी बताते थे। ठीक है, इन और ये थोड़े एनिमल्स वगैरह भी रखते थे ताकि बच्चे उनको देखें, उनसे कुछ सीखें एनिमल्स से भी। अब वहाँ पे बच्चे जो थे वो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग और कोऑपरेशन से रहते थे, एक दूसरे से बात करते थे। ठीक है, और वो उन्हें आसपास की चीज़ें ऑब्जर्व करवाते थे, जैसे कि अपना खुद का ग्लास पानी का भरो, छोटी-छोटी सीढ़ियाँ चढ़ो, तो ये सब बच्चे उन्हें सिखा, मतलब बच्चों को सिखाते थे। कभी-कभी पूरे दिन रात बच्चे वहीं रुक जाते थे क्योंकि वो बच्चों को सनसेट दिखाते थे, सनराइज़ दिखाते थे, आलू छिलवाते थे बच्चों से, मतलब उन्हें बेसिक लाइफ ट्रेनिंग देते थे। कभी-कभी वो नाइट्स का एक, मतलब नाइट में स्काई के नीचे सोते थे, मतलब खुले मैदान में सोते थे बच्चों के साथ। फिर यहाँ पे locally made economical learning material था, यानी कि रियल लाइफ एक्सपोजर बच्चों को मिलता था। जैसे स्टार्स के बारे में सिखा रहे हैं तो स्टार्स को दिखा के वो सिखाते थे, हॉर्स के बारे में सिखा रहे हैं तो हॉर्स को दिखा के वो सिखाते थे। ठीक है, शेयरिंग एक्टिविटीज़ विद चिल्ड्रन, वो बच्चों के साथ मिलजुल के काम करते थे, उनके साथ खेलते थे। ठीक है, फिर है ऑब्जर्विंग नेचर, वो बच्चों के साथ ऑब्जर्व करते थे नेचर को, फ्लावर्स को, ट्रीज़ को। अंडरस्टैंडिंग टीचर, वो ये बोलते थे कि बच्चों की बात टीचर को सुननी चाहिए, ठीक है, क्योंकि बच्चा उन्हें, बच्चे का कॉन्फिडेंस होना चाहिए टीचर में कि अगर मैं टीचर को कोई बात बताऊंगा तो वो लीक नहीं करेंगी या फिर गलत वे से रिस्पॉन्ड नहीं करेंगी, ठीक है। तो टीचर को बच्चे को समझना चाहिए ताकि बच्चा कॉन्फिडेंस बना के रखे। फिर नो एग्जामिनेशन, ये बोलते थे कि एग्जामिनेशन नहीं, उनके मतलब bal mandir में एग्जामिनेशन की प्लेस नहीं थी, वो स्कूल को एक सेक्रेड प्लेस यानी धार्मिक स्थल मानते थे, इसलिए वहाँ पे एजुकेशन का कोई भी रोल नहीं था। बच्चे ऐसे ही सीखते थे आसपास की चीज़ों को विदाउट एग्जामिनेशन, क्योंकि वो मानते थे एग्जामिनेशन से बच्चों के मन में डर आता है और वो बच्चों के मन में डर बिल्कुल भी फैलाना नहीं चाहते थे। अब देखिए इनके क्या एजुकेशन प्रिंसिपल्स थे। सबसे पहला चाइल्ड सेंटर्डनेस था, यानी बच्चों के आसपास चीज़ें हमें रिवॉल्व करवानी चाहिए उनके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग, इंटेलिजेंस के according. Child as the basis, यानी चाइल्ड की लेवल, नीड, इंटरेस्ट को ध्यान में रख के हमें काम करना चाहिए। बच्चे को समझना चाहिए, बच्चे की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, लव और सिंपैथी होनी चाहिए बच्चे के लिए, बच्चे को फ्रीडम देनी चाहिए, बच्चे को हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस यानी लर्निंग बाय डूइंग भी करानी चाहिए। चाइल्ड को हर एक चीज़ में पार्टिसिपेट कराओ, एक्टिविटी वगैरह में डायरेक्ट एक्सपीरियंस दो, यानी हॉर्स के बारे में सिखा रहे हो तो हॉर्स दिखाओ, फ्लावर के बारे में सिखा रहे हो तो फ्लावर दिखाओ। प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस देना चाहिए बच्चे को। टीचर को जो है एज अ गाइड काम करना चाहिए, बच्चों को टाइम टू टाइम एडवाइस देनी चाहिए। और मतलब कि अगर वो कोई भी चीज़ के बारे में बच्चों को समझा रहे हैं तो पहले वो ऑब्जर्व कराएं टीचर, और उन्हें अगर वो कहीं गलत हैं, नहीं समझ पा रहे तो उन्हें गाइड करें। फिर उनके अकॉर्डिंग methods of teaching क्या होगी। सबसे पहले रीडिंग शुड प्रीसीड राइटिंग, पहले रीडिंग सिखाओ फिर राइटिंग सिखाओ। राइटिंग में लाइंस ड्रॉ करना सिखाओ, तब बच्चे राइटिंग सीखेंगे, ठीक है। बच्चों को पेन पकड़ के हमें हाथ पकड़ के लिखवाना चाहिए। डिक्टेशन वगैरह भी देते जाओ ताकि बच्चे की हियरिंग पावर और राइटिंग पावर दोनों डेवलप हो। ड्राइंग बच्चों से करवाओ ताकि उन्हें वर्ड्स बनाना आना चाहिए। बच्चों से पोट्री वगैरह, अपने लोक नृत्य, डांस वगैरह ये सब बच्चों को सिखाओ। ज्योग्राफी जो है ग्लोब्स और मैप्स को यूज़ करके, स्टोरीज़ को यूज़ करके समझानी चाहिए, ठीक है। बच्चों को फ्रीली खेलने का मौका मिलना चाहिए, फील्ड ट्रिप्स पे लेके जाना चाहिए बच्चों को, ठीक है। और उनके कुछ और पॉइंट ऑफ व्यू भी थे, जैसे कि जैसे देखिए टेरेबन व्यूज़ क्या था। Teriban compare Gandhi ji with gijubhai with fire, मतलब उन्होंने जो gijubhai को फायर के साथ कंपेयर करा था, जैसे कि wherever he went he kindled the light, यानी कि वो जहाँ भी जाते थे, मतलब gijubhai के बारे में कि टेरेबेन ने बोला था कि वो जहाँ भी जाते थे वो रोशनी फैला देते थे, उजाला कर देते थे। और महात्मा गांधी कहते थे कि जो gijubhai थे वो अपने वर्क के लिए बहुत ज़्यादा डिवोटेड थे और उनका काम मुझे अट्रैक्ट करता था, यानी गांधी जी को उनका काम अट्रैक्ट करता था। मॉन्टेसरी कहते थे, मॉन्टेसरी कहती थी कि gijubhai जो थे वो बच्चे की फ्रीडम को फोकस करते हैं, बच्चे की हैप्पीनेस को फोकस करते हैं। ये बात मुझे बहुत अच्छी लगती है उनकी।
ठीक है। और किशोरी लाल उनको क्या बोलते थे कि मैंने उनका काम देखा है कि वो कैसे कितने अच्छी तरीके से बच्चों में वैल्यूज़ को डेवलप करते हैं, ठीक है। और ये सब उनके बारे में बात हुई थी, यानी उनकी बहुत ज़्यादा प्रेज़ होती थी, gijubhai का फ़िलॉसफी सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती थी। तो इस वीडियो में हमने बात करी gijubhai badheka के बारे में और वो बच्चों के साथ कैसे उनका रिलेशन था, उन्होंने bal mandir खोला, उसके बारे में हमने बात करी और बाकी फिलोसफर्स क्या मानते थे उनके बारे में, इसके बारे में हमने जाना। होप है आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर आपके कोई भी डाउट्स होते हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या telegram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है, वहाँ पे भी जाके आप लोग पूछ सकते हैं। And if you like watching the education of videos तो do subscribe to my channel. Thanks for watching.